Hello friends, ZAYKA WITH ANKITA में आप सभी का स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज हम बनाने जा रहे हैं makar sankranti special तिल गुड़ के लड्डू, जो बहुत ही ईजिली तरीके से बन जाते हैं बहुत कम समय में, और ये ठंड के मौसम में खाने के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। बहुत हेल्दी recipe है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ एक पैन गरम कर लिया है। इसके बाद यहाँ पे मैं आधा किलो सफ़ेद वाले तिल ऐड करूँगी। तिल को हमें अच्छे से भून लेना है जब तक ये पॉपअप होना ना शुरू कर दे। थोड़ा सावधानी के साथ इसे भूनना है। ये पॉपअप होने के साथ छिटकते भी हैं, आप आवाज़ सुन सकते हैं। ये बहुत अच्छे से भुनना शुरू हो चुके हैं। दस मिनट अच्छे से हम इसे ड्राई रोस्ट कर लेंगे। उसके बाद हम इसे रूम टेम्परेचर पर ठंडा कर लेंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पे गुड़ की चाशनी बनाई है। आधा किलो तिल के लिए मैंने आधा किलो ही गुड़ लिया है। सबसे पहले यहाँ पे एक चम्मच घी ऐड कर देंगे। घी को अच्छे से मेल्ट करके ले लेंगे। जैसे ही घी मेल्ट हो जाएगा उसके बाद यहाँ पे हम अपने गुड़ है उसे ऐड कर देंगे। गुड़ को हम अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। गुड़ को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है। गुड़ को हमें तब तक पिघला के लेना है जब तक इसमें से झाग ना आ जाए। जैसे ही झाग बनने शुरू हो जाएगी उसके बाद हम इसे चेक कर लेंगे। आप देख सकते हैं हमारा गुड़ काफ़ी अच्छे से मेल्ट हो चुका है। अब हम इसमें झाग भी देख सकते हैं। इसको चेक करने के लिए यहाँ पे मैंने एक कटोरी में पानी लिया है। दो से तीन ड्रॉप हम यहाँ पे गुड़ के डालेंगे। उसके बाद आप देख सकते हैं ये एकदम स्मूथली ये बाइंड हो चुका है। ये ना ही ज़्यादा सॉफ्ट है और ना ही ज़्यादा हार्ड है, बस इतना ही हमको इसे पकाना है। ज़्यादा सॉफ्ट होने से जो til ke laddu हैं वो बहुत जल्दी टूट जाते हैं और ज़्यादा हार्ड होने से जो til ke laddu हैं वो बहुत ज़्यादा टाइट बन करके रेडी होते हैं। अब हम इसमें अपने जो तिल है उसे ऐड कर देंगे। सभी को हम गुड़ के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। साथ ही हम यहाँ पे लगभग एक पाव के करीब यहाँ पे मैंने मूंगफली के दाने ऐड किए हैं। स्वाद के लिए थोड़ा सा इलायची पाउडर डाला है। इलायची पाउडर आप स्किप भी कर सकते हैं। सभी को हम अच्छे से मिला लेंगे। आप देख सकते हैं ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे से गुड़ के साथ काफ़ी अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसे दो से तीन मिनट के लिए ठंडा करने के लिए एक प्लेट में पलट देंगे, जिससे हम इसे अच्छे से बाइंड कर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा कि आपको इसे गर्म होने पे ही अच्छे से रोल करके लड्डू बनाना है, अदरवाइज़ ठंडा हो जाएगा तो ये बिल्कुल भी लड्डू नहीं बनेंगे। तो हम इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ तिल गुड़ का जो मिक्स बनाया था उसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लिया है। पाँच मिनट के लिए हम इसे रेस्ट होने देंगे। उसके बाद हम इसके लड्डू बनाना शुरू करेंगे। til ke laddu बनाने के लिए सबसे पहले हम हाथों को पानी से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे, जिससे जो हमारे लड्डू हैं वो बहुत अच्छे से रोल हो जाएँगे। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ अपने दोनों हाथों को पानी से अच्छे से ग्रीस कर लिया है। अब थोड़ा सा हम गुड़ और तिल का मिक्स लेंगे और हम उसे रोल करना शुरू कर देंगे।
आप देख सकते हैं ये बहुत ही आसानी से अच्छे से रोल होना शुरू हो चुका है। आपको अपने अकॉर्डिंग साइज़ को छोटा या बड़ा कर सकते हैं। आप देख सकते हैं हमारे जो लड्डू हैं वो बन करके तैयार हो चुके हैं। इसी तरह से हम बाकी के सभी लड्डू को बना करके रेडी कर लेंगे। आप देख सकते हैं हमारे सभी लड्डू बन करके रेडी हो चुके हैं और दिखने में भी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लग रही है। इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। तो आप भी इस विंटर सीज़न में इसे बना करके एंजॉय करें। रेसिपी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। आप भी इस मकर संक्रांति में तिल गुड़ के लड्डू बनाकर एंजॉय करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपकी रेसिपी कैसी बनी थी। Thank you for watching.